गुड इवनिंग। चलो आ, चार इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आपसे बात करनी है। पहला टेस्ट पेपर्स कि सर हमारा आ, हमको आंसर शीट चेक होकर नहीं मिली और बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं स्पेशली टेस्ट पेपर्स। दूसरे टॉपिक पे बात करनी है Charts जो कि तैयार हो चुके हैं, दिख रहा है, उस मैटर पे भी बात करनी है। तीसरा जो मैटर है टेस्ट पेपर हो गया है, Charts हो गया है, ठीक है सर, और क्या इसके अलावा और क्या मैं धीरे धीरे बात, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट चाहिए एग्जाम ओरिएंटेड, वो भी मैं आपको दे रहा हूँ, एग्जाम ओरिएंटेड रिवीजन क्वेश्चंस जो लास्ट डे में रिवीजन करना है। तो वन बाई वन बात कर ले, दस मिनट लूँगा, उससे ज़्यादा नहीं लूँगा, दस मिनट भी नहीं लगेगा। टेस्ट पेपर जो मैंने टेस्ट लिए वो अनएक्सपेक्टेड था आंसर शीट आना, जो कि मैंने बताया है कि यार इतना सारा आंसर शीट है। मैंने कोशिश ज़रूर किया टे, टेस्ट पेपर चेक करने का, बहुत सारे बच्चों को मैंने टेस्ट पेपर चेक करके सेंड भी किया, बहुत सारे बच्चों को मिला भी होगा, पर मेरे ख्याल से प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है कि मैं सारे पेपर क्वेश्चन पेपर चेक कर लूँ, बहुत मुश्किल है, बहुत कोशिश किया, बहुत मुश्किल। तो एक ही ऑप्शन है कि या तो मैं टे, टेस्ट लूँ ही नहीं आप लोगों का, आप खुद अपनी तैयारी कर कीजिए, या फिर कहीं टेस्ट सीरीज होगी तो वो ज्वाइन कर लीजिए। उसका सर जो आपने जो दो टेस्ट लिए उसका सजेस्टेड तो एटलीस्ट दे दीजिए, वो मैं दे चुका हूँ ग्रुप में, टेलीग्राम चैनल में, और फिर भी कुछ बच्चों को नहीं मिला है तो मैं इसके डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ टेस्ट पेपर का जो सजेस्टेड आंसर है। मैं ले सकता हूँ फुल टेस्ट, लेकिन पेपर चेक नहीं कर सकता। हाँ, जनरल द आठ दस पे, टेस्ट पेपर चेक करके जनरल कमेंट्स दे सकता हूँ कि बच्चों ने कहाँ कहाँ गलतियाँ किया है, उसका सजेस्टेड मैं दे दूंगा आपको, खुद को अपने आप टेस्ट पेपर चेक करने पड़ेंगे, यही एक ऑप्शन। इट मीन्स अगर आप सहमत हो, अगर आप एग्री हो, कमेंट्स में लिख देना, तो मैं अच्छा सा टेस्ट पेपर बना सकता हूँ, कंप्लीट फुल सिलेबस। अब कोई चैप्टर वाइज के लिए टाइम ही नहीं बचा है, तीन चार टेस्ट आप बोलोगे तो, और डेट हम डिसाइड कर लेंगे। तो आप मुझे बताइए क्या आप, मैं चेक नहीं करूंगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ टाइम नहीं है भाई। हाँ, आठ दस पेपर चेक करके मैं बता दूंगा कि कहाँ जनरली जनरली बच्चे गलतियां करते हैं, आपसे गलती कहाँ हो सकती। सजेस्टेड मैं दूसरे ही दिन इश्यू कर दूंगा, जिस दिन टेस्ट होगा उसके दूसरे दिन। अगर ऐसा पॉसिबल है आप तो आप बोलिए, मैं यूट्यूब में टेस्ट पेपर अपलोड कर दूँ। मैं टेस्ट पेपर चेक नहीं कर पाया सभी लोगों के, इसके लिए सॉरी, पर हाँ सजेस्टेड आपको दे रहा हूँ, आप प्लीज़ खुद से चेक कर लीजिए। दूसरा, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आप कमेंट्स में बताना टेस्ट लेना है कि नहीं लेना है।
दूसरी बात है कि सर Charts का क्या है, Charts तैयार हो चुके हैं और ये दिख रहा है Charts बहुत सारे, लेकिन सुनो सारे चैप्टर्स के, लेकिन ये Charts आपको समझ में नहीं आएँगे बिना मेरे वीडियो बनाए। It means हमें ऑप्शन में क्या करना है दिख रहा है, ऑप्शन में कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन, उसके लिए Charts की क्या ज़रूरत है, लेकिन जो जिससे प्रैक्टिकल क्वेश्चन आते हैं वो उसके लिए हमें Charts चाहिए। और काश उस चार्ट से बता भी दे कि यार कौन सा क्वेश्चन करना है। जैसे क्वेश्चन नंबर फाइव ये दिख रहा है, क्वेश्चन नंबर फाइव अगर मैं कहूँ ये दिख रहा है क्वेश्चन नंबर फाइव, तो अगर एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन है, आता है क्वेश्चन, उसका एक क्वेश्चन कर ले। वैल्यू ऑफ ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, वैल्यू ऑफ ऑप्शन, जी sir value of option ये दिख रहा है ये, तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन में बाइनोमियल का एक आध क्वेश्चन, तो मैंने वो क्वेश्चन नंबर लिख रखे हैं, वो आपके समझ में नहीं आएगा, मुझे इस पर एक वीडियो बनाना पड़ेगा। और वीडियो ऐसा करे कि यार आधा घंटा या एक घंटा में सर चारों चैप्टर्स का आप क्वेश्चंस के साथ चार्ट डिस्कस कीजिए। मतलब पहले जो एग्जाम ओरिएंटेड में मेरी तीन बुक्स है ना, मॉड्यूल वन, मॉड्यूल टू, तो मॉड्यूल वन में चार चैप्टर है, तो मैं चार्ट डिस्कस कर दूं और साथ साथ, तो सर कब बनाओगे वीडियो? आज बना रहा हूँ, कल अपलोड हो जाएगा पहले चार चैप्टर का Charts के साथ। तो Charts कब देने वाले वो तो मैं अपलोड कर रहा हूँ ना भाई, मैं दे रहा हूँ आपको पहले चार चैप्टर का Charts आज अपलोड होगा, आप प्रिंट आउट लेके रख लीजिए, कल उसका वीडियो बना लेंगे आधा घंटा के, आधा घंटा में आधा पौन घंटा थोड़ा सा टाइम लगता है, तो उसमें हमारे क्वेश्चन के साथ सारी चीज़ें रिकॉल हो जाएगी। उससे अच्छा क्या चाहिए। मैं पूरी तरह से समझाऊंगा नहीं, मैं बस बताऊंगा कि ये क्वेश्चन नंबर फाइव है, ये देखो ऐसे किया है, ठीक है। तो कल पहला चार्ट, तीन चार्ट हो गए टोटल, तीन पार्ट में होगा, पहले चार चैप्टर फिर चार चैप्टर, जैसा हमारा एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स है उस हिसाब, ठीक है जी। तो सर सभी लोगों को समझ में आ जाएगा कि ये Charts मुझे नहीं मालूम, और जिन्होंने मेरी क्लास ली है उनको भी समझ में नहीं आएगा मेरे बिना, इसलिए वीडियो बनाना जरूरी। तो टेस्ट पेपर के विषय में आप बताना, आप जो बोलोगे मैं वैसा करूँ, पेपर चेक नहीं करता, बस इतनी। दूसरी बात, दूसरी बात Charts के विषय में मैं आपसे बात कर चुका हूँ, कल से स्टार्ट हो गए, आ, आने वाले तीन दिनों में हम Charts खत्म। Charts आ, सर Charts दे तो दीजिए, वो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ Charts मिल जाएंगे आपको, Suggested Answer मिल। तीसरे नंबर पे जो बात करनी वो ये बात करनी है कि बहुत सारे बच्चों का ये कहना है कि सर जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड आपने बैच बनाया है उसमें लास्ट डे रिवीजन ले क्वेश्चंस प्लीज़ वो दे दीजिए। बहुत मुश्किल है यार, एग्ज़ाम ओरिएंटेड से ही समझ में आता है कि उसमें वही क्वेश्चन है जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड है, पर उसमें से भी आप बोल रहे हो कि नहीं सर हमें रिवीजन वाले क्वेश्चन दीजिए, थोड़ा सा मुश्किल हुआ पर आप लोगों के लिए मैंने बना दिया। ये दिख रहा है, ये क्वेश्चन बनाया रिवीजन क्वेश्चन, डेरिवेटिव में कौन सा क्वेश्चन, मैं किसकी बात कर रहा हूँ, सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड, ये वाले इसकी बात कर रहा हूँ, exam oriented batch. Regular regular class का मैं दे चुका हूँ, तो उसके लिए ये भी कहा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसको भी आपको दे देता हूँ। तो तीनों चीज हो गई हमें। अब चौथी और आखिरी बात करना।
एक चैप्टर है फॉरेक्स, और फॉरेक्स में एक टॉपिक है कैंसलेशन, और कैंसलेशन में ओवर ड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है, अर्ली डिलीवरी है, swap loss, swap gone gain, और स्वैप लॉस देना है कि नहीं देना है, स्वैप गेन का क्या ट्रीटमेंट है, ओवर ड्यू में क्या ट्रीटमेंट है, जो नए रूल्स है उसके हिसाब से क्या ट्रीटमेंट। तो बहुत सारे बच्चों का आया कि सर हमने आपसे तो दो साल पहले क्लास लिया था, उस समय तो पंद्रह दिन वाला रूल्स चलता था, अब तो तीन दिन वाला है, तो उसका क्या ट्रीटमेंट होगा। तो अभी जो एग्जाम ओरिएंटेड में मैंने रिकॉर्ड किया है, कैंसिलेशन की बात करूँ, पूरा फॉरेक्स अपलोड नहीं कर रहा हूँ, कैंसिलेशन वाला मैं पूरा टॉपिक यूट्यूब में अपलोड कर देता हूँ। सर कब करोगे? आज ही कर दूंगा, रात तक हो जाएगा या कल सुबह मिल ही जाएगा आपको, कोई इशू। तो वो भी। और सर जिन्होंने आपकी Exam Oriented Batch उसको ये वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है जो मैं कल अपलोड करने वाला हूँ, कौन सा वाला, कैंसिलेशन वाला, बाकी लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो चार मेरी ड्यूटी है, मुझे आपसे सलाह चाहिए। पहला आ, पहला टेस्ट पेपर के विषय में प्लीज़ आप बताइए, अगर आप देने के इच्छुक हो, या फिर सर नहीं सर ऐसे में आप पेपर चेक नहीं करोगे तो मज़ा नहीं आएगा, तो सर फिर कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपका, ठीक है। और अगर टेस्ट होगा भी मेरा तो यूट्यूब में होगा, सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो कोई इश्यू नहीं। सजेस्टेड अगले ही दिन में आपको दे दूंगा, साथ में डिस्कस भी करूंगा। Charts कल डिस्कशन, कल एक फर्स्ट पार्ट अपलोड हो जाएगा Charts का विथ क्वेश्चंस, ठीक है। ठीक है सर, और मैंने क्वेश्चंस दे रखे और कैंसिलेशन वाला आज रात में ही अपलोड करवा दूंगा या कल सुबह, ठीक है। Thank you so much. और, और एक बात मैं आपसे बोलना चाहता हूँ, कुछ क्वेश्चन में मुझे थोड़ा सा चेंज करना पड़ रहा है। आईसीए में क्या है, मैं अपने हिसाब से फॉर्मूले, बहुत सा एक आध दो क्वेश्चन है जिसमें मैंने अपने हिसाब से आईसीएआई का भी फॉर्मूला है, हमारा भी है, और मैंने अपना वाला भर बताया है, तो उन क्वेश्चन में मैं आईसीएआई का भी फॉर्मूला लिख लेना भाई, उसके लिए एक वीडियो बना देता हूँ कि कौन कौन से क्वेश्चन है जिसमें आईसीएआई का भी लिख लेना। हालांकि हमारा गलत नहीं है, पर पता नहीं अगर काट दिया तो यार, तो सब लिखो, सब लिखो, जो आता लिखो, ऐसे नहीं तो ऐसे नंबर चाहिए। खैर मैं उस मैटर पे बात ही नहीं करना चाहता। थैंक यू सो मच इतना साथ देने के लिए। टेस्ट पेपर के लिए प्लीज़ आप मैसेज, बहुत सारे कॉल है आपके, तो सॉरी। मिलते हैं कल, ठीक है।